अक्षे कुमार और टागे शौफ की बड़े मिया छोटे मिया मूवी ठीटर सके इंदर रिलीज हो चुकी और सबसे पहली बात ठीक है सबसे पहली बात जो तुमको उसके बार में जानना एकदम मॉस्ट एकदम इंपॉर्टेंट कि अगर तुम इसको देखने जा रहे हो तो एक action mass masala movie है जिसके सबसे पहली priority अपने heroes को celebrate करना और ये field के अंदर आने वाली majority movies अगर तुमको enjoy करनी है तो सिर्फ entertainment के लिए देखने जाओ अगर logic ढूणने गए तुम अपने ही पाँपे कुलाडी मार के लोगे और मैं वो नहीं करने वाला हूं क्यों चोड़ा सा example देना ह की मिलकर plan बनाते हैं कि ब्रिटन में एक underground tunnel में वाल्ट है वहाँ अपने को खुषना है point A पे वह दोनों है point B उनका destination hacker लड़की दूसरे रास्ते से जाएगी एक security guard को मारती है और जाकि बिजली का Liverpool करती है ताकि अपने handsome hung Mr. Cheetah जो कि दूसरे रास्ते से आने वाले है underground tunnel subway चल और एक ऐसे platform पर पहुंचना है जहां पर आम लोग नहीं जा सकते लेकिन वो चले जाते हैं और अपने destination इस point number B पर पहुंचने के बाद वो लड़की दर्वाजा अंदर से खोलती है तुमको समझ में आए यहां पर क्या हुआ समझेगी नहीं तुम यह सब करने की क्या ज़ लोग नोटिस नहीं करेंगे तो question कैसे आएंगे जैसे कि उसे tunnel वाले action sequence में एक moment build किया जाता है hero की entry यह hero लोगों के कान में वो machine लगावा है जिससे अंदा आज आए कि किसी की entry होने वाली है तायलोग मारा है उसने just लेकिन उनके आसपास circle में जो villain लोग ऐसा बंदूक पकड़के खड़े हैं उनको एकदम से vibration feel होने लगती है कि oh my god क्या हो रहा है एक बंद जाता है दीवार को से चू कर फील कर रहा है I was like damn क्या करने वाला है यह लोग मिश्टर बड़े मियां दीवार के उस साइड से बजूका चलाते है बं बड़ा उठता है दीवार में छेद होती है वंदर आते हैं लेकिन उन्होंने उसको वाइबरेट कैसे करवाया 20 मिनिट तक मूवी के चार मे पर मूद दिया और हम सब को पता है कि ऐसी मूवीस के अंदर विलन या उसकी पूरी आर्मी मिलके पूरे देश की गोलिया कि उन्हें चला दे किसी हीरो को उच्छुएगी भी नहीं इस ओके बहुत चारी मूवीस के अंदर हमने देख और जो उसको अच्छे से दिखाती है अपने इंजॉई भी करते हैं बड़े मिया चोटे मिया के अंदर एक सीने जहां पर खुला मैदान रेगिस्तान कोई सपोर्ट कोई कवर नहीं आगे टाइकर श्रॉफ गाड़ी चला रहे हैं जो की खुली हुए उपर से पिछे अक्षे सर घोड़े पे चल रहे हैं और उन मूवी है एंटेटेन्मेंट के लिए देख रहे हैं इस लेवल के हिसाब से पार कर जाएं यहां पर नहीं और मैं इतना फास्ट एंट फीडियोस क्यों हो क्योंकि अक्षे कुमार उनके पिछली कुछ मूवी नहीं चल रही जिसमें से कुछ एकदम खराब भी थी लेकिन इ इसा रखा हुआ है जिसकी एक हिस्ट्री एक्जिस्ट करती है उस लेवल पे चलके अगर एक सीरियस के बदले थोड़ा बहुत फणी लाइठ हार्टेड एक्शन मूवी बना थे जिसमें भले लॉजिक काम नहीं कर रहा है लेकिन दोनों हीरो के बीच का जो बैंटर है एक की बेज दी कर रहे हैं वल नाइनर मार के हसानी की कोशिश कर रहे हैं अगर ये काम कर जाता तो भी मैं पिच्छे रेक्मेंट कर देता बट नहीं I mean they tried उसमें से 10-15% ही काम करता है और यह भी after considering जो उन्होंने छोटे बहुत मीम के रेफरेंसे मारें कि अक्शे कुमार का ऐस बात करने तो उनके बीच में इतने सारे कट्स मारें इतने सारे कट्स मारें जब यह OTT पर आएगी ना तो मैं तुमको मिशन देता हूं तुमको डायलोग वाले सिंस में मेजर करना की एवरेज शॉर्ड का डियुरेशन कितना है एक सेकेंड से जादा कहीं रुकता ही नहीं सरप्राइज आदे गंडे पहले पिच्छर देखा है जितना मेरी मेरी में वह आया है टाइगर श्रॉफ के अब्स नहीं दिखे हां बॉड़ी नहीं दिखा ही है पूरी पिच्छर में मैं सो रहा था साथ बता हूं एकदम ऐसा कंफेशन करना हो तो मूवी के लास्ट में ज तो उनके साथ जो प्रोड़क्शन हाउस है तुमको नहीं पता यह लिंक कहां से लगा तो टाइगर श्रॉफ की पिछली मूवी सर्च कर लेना और मुझे लगा कि वह यह गलती दुबारा तो कभी नहीं करेंगे नहीं अच्छली इस पिचल में कहीं ग्रीन स्क्रीन दिखत और मैंने बुला और मैंने जब यह शओ ट्रेलर में देखा था तो यह दिन था हाँ अगर तुमको नहीं समझवें रहा है तो यह रहा वह श्रॉट आगा है यह शॉटी के रहा है पिच्चर के अंदर आद पनाया है जिसके करण एक ऐसा शॉट जो कि शायद कर लिष तो भी अभी थिएटर में देखने जा रहे हो तो एक और टास्क में देना चाहूंगा छोटा सा इतना सा बहुत सारा भर-भर के chromatic aberration मैंने नोटिस किया है होता क्या है यह जो तुम अभी फ्रेम देख रहे हो इसके अंदर जो hard edges होते हैं यहां पर तुमको red, blue, green में से colors दिखने लगते हैं जैसे image ऐसे split हो रही हो तो तुम screen में जाके notice करना कि यह edges पर rainbow जैसे ही तुमको भी लाग रहा या मेरे theater का problem था moments में बताओ देखो अब तक मैं सिर्फ बुराई कर रहा हूं इसका मतलब यह नहीं कि picture बहुत ही खराब है खराब है लेकिन गनपत वाला level नहीं कुछ चीज़ें इसने actually अच्छी करी जैसे की explosions fire का जो use है और real वाले sets जहां पर भी खड़की हैं वो frame काफी अच्छा लगता है इनके कारण movie की जो visual quality है ना उसकी थोड़ी इज़त बच जाती है और बड़े मिया चोटी मिया के सामने जो विलन खड़े हुए प्रिथवी रात्सू कुमारन उनको देखकर थोड़ा बहुत अटेंशन जरूर बना रहता है इतने सारे एक्टर्स तो भरें लेकिन उनके बीच में वो इकलोते हैं जिनका काम थोड़ा serious दिखता है तीन गाने सुनने मिलेंगे दो पिच्चर के बीच पिच्टिंग नौट गुड उनके बीच का बैंटर नौट गुड अक्शन डीसेंट है जिसको देखने में थोड़ा बहुत मजा मिल जाएगा अगर इफ यॉर स्विचिंग आफ दिस तिंग हो गया वाही मेरा बस